नमस्कार आप देखरें इंडिया टीवी आपके साथ मैं हूँ मिनाक्षी जोशी नमस्कार मैं हूँ अमित पालित आज के सबसे बड़ी खबर आज पूरे देश के निगाहें संसत पार्टी की होई हैं जहां लोक सुभा में वित मंतरी निर्मला सीता रमन देश का बजट पेश करेंगी सुभार 11 बजे निर्मला सीता रमन साल 2022 तेश के लिए उनियन बजट पेश करेंगी फिलहाल निर्मला सीता रमन अपने दफ्तर वित मंतरा ले पहुंच चुकी है और अब किसी भी वक्त वितमंत्री राष्ट्यपती भावन के लिए रवाना हो सकती है लोग सुबा में बजट पेश किया जाएगा इस बाल भी एतिहासिक तौर पर ये बजट पेपरलेस होगा सांसदों को आप के जरीए बजट दस्तावे जुपलब्त करवाये जाएंगे आप के जरीए सांसदों के साथ याम नागरिक भी बजट को पढ़ सकेंगे देश इस वक्त चुनावी रंग में रंगा हुआ है यूपी पंजाब उत्राकन सुमेत पांच राजियों में विधान सुभा चुनावे और इसी महौल में वित्मंत्री निर्मला सुटा रमन आज बजट पेश करेंगी आपको बता दें कि आज जो बजट पेश किया जाएगा उसमें सबसे खासियत ये होगी कि ये पेपर लेस होगा और साथी एक एप के जरीए तमाम जो सांसद हैं वो बजट को देख सकते हैं और आम लोग जो बजट को पढ़ना चाहते हैं उनको भी बाद में इसको डाउनलोड करके एप के जरीए पढ़ पाएंगे कि उन्होंने इश्वर से प्रात्ना किया है कि वो पीएम मोधी के नेत्युत में भारत को विश्व गुरू बनाएं तो संस्कृति और परमपरा भारत का हिस्सा है जहां पर एक तरफ आप देखी कि डिजिटल बजट पेश के आजाएगा पेपरलेस बजट पेश के आजाएगा लेकिन दूसरी तरफ जो भारत की संस्कृति है वो भी साथ में चल रही है यानि कि एक तालमेल बजट तो साधर करने वाले फाइनान्स मिनिस्टर मैं उनके साथ हूँ अब पुजा तो इसलिए कि बारत ये प्रदान मंत्री मोधी साब के नेत्रोतों में विश्व गुरु बने बारत सम्रत्द मने लिए मैं पुझा किया। प्रदान मंत्री मानिय मोदी जी ने अपिक्षा किया है कि इस बजेट में हर एक दल, सत्ता दल हो या विरोधी पक्षगवन सब लोगों ने साथ में मिलके बजेट को सुनना चाहिए, सहकारे करना चाहिए. देखें देश के स्वस्वी प्रदान मंत्री जी के नेत्युत में, दुनिया के सरशेष्ट ताकतवर महिलाओं में से एक आजड़्य स्रीमति निद्मला सीतारमर जी के नेत्युत में, देश के सभी सेक्टर के लोगों को भाउनाओं को ध्यान में रखते हुए, एक समावेसी सर्वसमावेसी बजट आने वाला है जिसे निश्चित तोर से देश के लोगों का कल्यान होगा और देश भी आगे बढ़ेगा समाज के सभी वर्गों को ध्यान में रखा गया है निश्चित तोर से थोड़ा इंतजार के लिए बजट आएगा सब कुसा इन सभी सभी सेक्टरों को सभी चीज़ी सभी चुनोकियों को ध्यान में रख करके ये बजट आने वाला है थोड़ा धैर रखें आप लोग कुछ घंटों की बात है तो ये अनुमान लगाया जा रहा है कि इस बजट में मोदी सरकार छोटी किसानों को बड़ा तोहफा दे सकती है किसानों के साथ ही नौकरे पेशा लोगों के लिए भी कोई अच्छी खबर आ सकती है एलेक्रोनिक सामानों के इंपोर्ट में कस्टम ड्यूटी कम करने के साथ ही कारूबारियों के लिए भी रहत की खबर आ सकती है कुल मिलाकर इस बजट के जरिये मोदी सरकार 130 करोड लोगों के दिलों तक पहुँचने की कोशिश करेगी और केंदर में मोदी सरकार आने के बाद एक अंतरीम बजट समेत ये दस्वा मौका है जब केंदरिये बजट आ रहा है मौजुदा अवित्यमंतरी निर्मला सीतारमन के लिए ये चौथा मौका है जब वो बजट पेश करेंगे पिछले सालों के मुकाबले इस बार चुनावी मौसब में जहां रोजगार के फ्रेंट पर सरकार को जूजना है वहीं महेंगाई भी आम आदमी की परिशानी बढ़ा रहा है कारोबारियों से लेकर छोटे वैपारी तक अलग-अलग उमीद लगाए बैठे हैं तो हम रिपोर्ट आपको दिखाएं उससे पहले हमारे संबादाता हमारे स्वयोगी आननद प्रकाश पांटे इस वक जुड़ गए हम सीधा उनसे लेटिस रिपोर्ट ज़रा ले लेते हैं वित मंत्री निर्मला सितारमन अपने दफ्तर तक पहुँच गई है आगे की कहानी पूरी रखिए अननद निकल जाएंगी कभी भी किसी भी वक्त वो देखिए फिलाल वितमंत्राला में वितमंत्री निर्णा सितर्मन अपने जूनियर मंत्री पंका चौधरी और भागवत कराण के साथ और टीम जो पूरी फिनेंस मिनिस्ट्री की जो टीम है उनके साथ फाइनल टसेश को दे रही थ जोगा वह पर लेंट और यहां से सधा वह बजट की कौपी लेकर राश्पती वहन जाएंगी जाहां पर फोटो आप होगा और राश्पती बहां से सीधा वहाश मंजूरी दी जाएगू और सीधा 11 बजए निर्वला सितर्मन लोकस रभाम में अपना बजट भाशन पेश क और आप यह देखें जो वितमंत्राले के जो लिकारी है वो बहार आ गए निर्मना सितर्मन आ गई है उनके हाथ में लाल रंग के कपड़े में लिपता हुआ आप देखिए हैं कि वितमंत्री के हाथ में जो बजट जिससे पड़ेंगी वो उनके हाथ मौझूद है और उनके बाएं और दाएं जो जूनियर वितमंत्री हैं एक तरव भागोत काराड है तो दूसरी तरव पंकर चौदी है और उनके साथ वितमंत्री और पूरी फैनस मिनिश्री की जो टीम है जिसने इस बजट को तयार किया है वो पूरी टीम मौझूद है और यहां से कोशिश की जा उनकी पूरी जो टीम है वितमंत्राले की उनके जुनियर मंत्री है और इस बजट से लोगों को बहुत उमीदे हैं क्योंकि यह कहा जा रहा है कि यह बजट जो है गाओं गरीब किसान का तो हैं साती साथ रोजगार बहाने वाला होगा रोजपार रोजगार परक का होगा औ उसके बाद कहा जा रहा है कि जो एकनामी जो है वो रिवाइवल मोड में और काफी हद तक रिवाइव कर भी चुकी है तो इस बज़र से लेके लोगों को कासी उमीदे है और जैसा कि पांच राज्यों में चुनाओ भी है तो ये भी उससे भी जोड़ के देखा जा रहा है कि इन पाच राजों के लिए भी क्या इस पिटारे से बाहर निकलेगा लेकिन आनन देखें सबसे बड़ी समस्य असवक्त देश की जनता के सामने ये है कि महंगाई के माल से वो जूज रही है फिर वो चाहे खादिब सामगरी ही क्यों न हो वो इलेक्रोनिक समान क्यों न हो वो पेट्रोलियम पदार्थ क्यों न हो ये इस महंगाई से जूज रही जनता के लिए कितनी राहत इस बजट में होगी अभी तक कि क्या संभावना है और उमीद जनता कोई जो नजर है इस महंगाई को लेकर है हला ही काफी चीजे जो है वो ज्यस्टी के गारे में आने से और हमारे साथ देविंदर पराशर भी हमारे सयोगी जुड़े हो हैं देविंदर जो तस्विरे इस वक्त हम देख रहे हैं कि अभी तो आपचारिक रूप से जा रही है राश्ट्रपती बबन जाएंगे जहां पर राश्ट्रपती के साथ मुलाकात होगी लेकिन एक जो बहुत इंटरस्टिंग चीज इसमें लग रही है जो हम पिछले दो साल से देख रहे हैं कि पेपरलेस जो बजट जा रहा तो उसमें टैप को देख रहे हैं डिजिटल टा संसथ से संबंदित जो भी जानकारी आपको चाहिए उसके कारवाई से संबंदित उन सारी चीजों को आप उस एप के मारफ़त डाउनलोट कीजे और आको पता चलेले गा कि आ असे संसथ में क्या क्या होना है और कारवाई चल रही है तो क्या डिसकसन होना है इंग Swahik बताने के लिए उपलब्द किया गया है बजट भी निश्य तौप पे उस एप के मारफ़त कोई भी उस एप को डाउनलोड करें उस बजट को पढ़ सकता है अज़ा देविंदर एक चीज़ मैं यह और जाना चाहता हूँ कि क्योंकि मोदी गवर्मेंट को हमने दिखा है कि वो बहुत जादा इलेक्शन को लेकर बाउंड नहीं होती है उनका एक फोकस रहता है कि ओवरॉल एक साल में हम क्या कर रहें एकनॉमिक को लेकर तो आपको क्या लगता है इतने नहों से आप देख रहे है और एक बहुत इंट्रेसिंग डाटा में आपको बता हूँ कि अधर पिछले 15 साल की बात करने तो बजट के बाद लगभग 40 से 42 जगह पर चुनाओ हुए थे उसमें जो रूलिंग पार्टी थी बामुश्किल 12 से 13 जगह ही उन्हें फाइदा हुआ था तो इस बजट का क्योंकि यह बजट बेशर का बजट होता है आपको लॉंक टर110ा वे करना होता है उसका किसी चुनाओा विसे कोई लेना देना नहीं होता है इतनाओ जरूर है अब साल 2019 का देखिए तो स्टेंडर्ड डिड़क्शन लिमिट बढ़ाए गए थी 2020 में इंकम टेक्स के दो सिस्टम लागू किये गए थे 21 में पिछले साल के बात करें तो नए भारत के एक तस्वीर दिखाए दे रही थी लेकिन इस बार के बजट को उमीदों वाला बजट क लिए ये सबसे बड़ा मौका है इस बजट के मारफत की जो कुछ भी वो करना चाहते हैं अपने एजन्डे को लागू करना चाहते हैं इस बजट में कि अगला बार के जो बजट होगा उसके बाद आप देखेंगे क्योंकि चुना होना एक साल में तो उसमें बहुत कुछ कब यह आप समझ सकते हैं जो एक बार जब बजट पेश हो जाएगा उसके बार हम लोग जाला चर्चा कर पाएंगे उसमें वो किसानों को लेकर होगा ऐसे संकेत मिल रहा है इंडिया टीवी हर वक्त हर जगे डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूस गूगल प्ले स्टोर या एप स्टोर पर